चारों तरफ से मुझे मैसेजेस आ रहे थे, रिलायंस में ब्रेकआउट आ गया है, volume के साथ ब्रेकआउट आ गया है और इसको बाय करना चाहिए, आज ये पाँच छः परसेंट बढ़ गया है और ये दस पंद्रह बीस परसेंट दो दिन में ही बढ़ जाएगा, ऐसी हम लोग के पास न्यूज़ है, चार्ट में ब्रेकआउट आ गया, ये वो ये वो। यहाँ पे क्या हो रहा है, आरएसआई बना रहा है लोअर हाई। तो वो चीज़ अब कैंडल में जब देखेंगे कि अगर बॉटम में मुझे थिक रेड कैंडल मिलती है, that can be a trap. भाई एक चीज तो कंफर्म है, ये लेवल शॉर्ट करने का नहीं है। और उसके साथ में नमस्ते फ्रेंड्स, मैं हूं Jyoti Budhia और आज मैं एक video बना रही हूं volume पे। बहुत लोगों ने रिक्वेस्ट किया क्या हम मैंने आरएसआई करवाया, एमएसीडी करवाया, ट्रेंड लाइंस करवाए, पैटर्न्स करवाए, कैंडल स्टिक्स करवाए, लेकिन volume का रोल भी लोगों को जानना था। तो फ्रेंड्स, volume का तो मैं बता ही रही हूँ, साथ में रिसेंटली ट्रेडिंग व्यू ने एक और फीचर लॉन्च किया है, वो है volume कैंडल्स। तो कैंडल्स के साथ में जब हम वो volume देखते हैं तो उसकी क्लैरिटी ज़्यादा बेटर आती है। और मैं रोज़ ये चीज़ें देखती रहती हूँ, स्टडी करते रहती हूँ, तो चीज़ें सामने आती है और यही चीज़ें मेरी स्टडी को और अच्छा बनाती है। फ्रेंड्स, कुछ ऐसी भी शिकायतें आई है मेरे पास कि मैं रोज़ अलग-अलग चीज़ें क्यों दिखाती हूँ, एक ही चीज़ पे फोकस क्यों नहीं रखती हूँ। तो फ्रेंड्स, ऐसा है कि मैं पूरा बकेट आपको दे रही हूँ, कहीं कुछ सिखा रही हूँ, कहीं कुछ सिखा रही हूँ, कुछ सिखा रही हूँ, अल्टीमेटली बेस वही है। और दूसरी बात ये, किसी को आरएसआई से trade करना ज़्यादा अच्छा है, किसी को एमएसीडी, किसी को volume, किसी को कैंडलस्टिक। तो जिसकी जिसमें मास्टरी होती है या जिसमें एक मास्टरी करना चाहता है, जो टॉपिक उनको इजी लगे उसके अकॉर्डिंग करिए। सबका यूज़ तो एक साथ मैं भी नहीं करती। हाँ, तो मैं जो है 1990 से चार्ट्स कर रही हूँ। 1990 में तो कंप्यूटर था ही नहीं चार्ट्स का। जी हाँ, मैंने ग्राफ पेपर पे स्टार्ट किया था। तो वहाँ से जो मैं चार्ट्स कर रही हूँ, तो इतने सालों में मैंने काफ़ी कुछ तो सीखा ही होगा, जैसे जैसे इंडिकेटर्स डेवलप होते हैं मैंने भी उनको सीखा ही है, उनको यूज़ किया है। और साथ में इतनी प्रैक्टिस के साथ में मुझे ये समझ में आने लगा है कि कौन से टाइम पे या कौन से मार्केट सिनेरियो पे हमें किस टाइप के इंडिकेटर्स का यूज़ करना है। आरएसआई तो मेरे लिए एवरग्रीन है ही, लेकिन उसके साथ में अगर कोई ज़रूरत पड़े, बट अल्टीमेटली प्राइस एक्शन। और अब जिन लोगों की रिक्वेस्ट आई है फॉर volume, तो मैं volume भी उसमें डाल देती हूँ। और बेस्ट मुझे क्या लगा trading व्यू में volume की कैंडल। तो ऐसा है, देखिए एक नॉर्मल कैंडल ऐसी होती है, राइट? ये आपकी नॉर्मल कैंडल हो गई, ये ग्रीन रेड जो भी कैंडल आप बनाएं, लेकिन जो volume कैंडल होगी ना, वो अगर सेम साइज़ की है, क्योंकि प्राइस अप एंड डाउन तो होता ही है, तो उसी हिसाब से उसमें थिकनेस आ जाती है। तो जितनी पतली कैंडल होगी, मतलब वहाँ पे volume कम है, भले ही प्राइस में मूवमेंट आया। तो बहुत बार हम देखते हैं कि प्राइस में मूवमेंट तो बड़ा आ गया, लेकिन volume नहीं दिखाई दे रहा है। तो वो चीज़ अब कैंडल में जब देखेंगे तो बिल्कुल आराम से और फटाफट दिख जाती है। तो मैं आपको चार्ट पे लेके चलती हूँ और वहीं पे आपको समझाती हूँ। अब ये चार्ट मेरे सामने है, आपको दिख रहा है हर कैंडल की थिकनेस दिख रही है अलग से, राइट? ये देखिए, ये कितना थिक है, ये कितना थिक है, ये कम थिक है, ये कम थिक है, इसकी थिकनेस देखिए, राइट? यहाँ पे देखेंगे, अब मैंने इसको छोटा कर दिया तो थिकनेस और भी क्लैरिटी आ गई। ये देखिए, ये प्राइस बढ़ रहे हैं, लेकिन जो volume यहाँ पे मिला था वो volume यहाँ नहीं मिल रहा, राइट? मार्केट जब ऊपर भागते जाता है ना, तो यहाँ पे volume नहीं मिलता, क्योंकि ये जो पॉइंट्स होते हैं जो बॉटम पे, अगर बॉटम पे मुझे ये इतने थिक थिक कैंडल मिल जाते हैं तो my friend they are accumulations. वहाँ पर इंस्टीट्यूशंस ने, स्मार्ट मनी ने, एच एन आईज ने, जिनके पास भी नॉलेज और पैसा है, थोड़ा भी होगा तो भी यहाँ पर ये जो चीज़ें हैं पता चलती है, ये सब लेवल्स पे एक्यूमुलेट हुआ है। उसके बाद they are now just watching, और ले कौन रहा है? हम जैसे लोग इसको जैसे जैसे वो भाग रहे हैं, हम अपने में लेते जा रहे हैं, प्राइस को और भगाते जा रहे हैं। और वैसी ही चीज़ कैंडल की साइज़ और थिकनेस हम देखेंगे ना तो टॉप पे हमको दिखनी शुरू हो जाएगी। फ्रेंड्स, एक चीज़ का हमेशा ध्यान रखना, एंड इसको हाईलाइटेड वर्ड्स में याद रखना कि अगर बॉटम में मुझे थिक रेड कैंडल मिलती है बॉटम में, right after a fall bottom में, अच्छा ये फॉल कैसे देखेंगे, तो यहाँ पे देखिए आप, आपको दिख रहा है मार्केट फॉल हुई है। ये फॉल के बाद ये जो थिक रेड कैंडल्स बनी है that can be a trap, क्योंकि बॉटम में अगर कोई बड़ी क्वांटिटी बेचता है that can be a trap. और उसके साथ में, और फ्रेंड्स एक बात और कहूँ, मैंने एक आर एस आई पे video बनाया था डाइवर्जेंस पे, चलिए सामने दिखा है तो आपको डबल बेनिफिट करवाते हैं इस चीज़ का। ये क्या हो रहा है, यहाँ पर प्राइस जो है लोअर लो बना रही है, राइट, कैंडल्स थिक हैं, मतलब बॉटम पे कोई बड़ी क्वांटिटी निकाल रहा है, which is not a good sign. लेकिन उसके साथ में मुझे क्या देखने मिल रहा है, ये positive divergence, right. Positive divergence का मतलब पहला पॉइंट थर्टी के नीचे, दूसरा पॉइंट थर्टी के ऊपर, मतलब ऐसा भी कह सकते हैं price is making lower low, RSI is making higher low, और एटलीस्ट नॉट लोअर लो। और क्लासिक डाइवर्जेंस एक थर्टी के नीचे एक थर्टी के ऊपर, क्लासिक पॉजिटिव डाइवर्जेंस, मतलब एक तो डाइवर्जेंस और उसके बाद ये थिक कैंडल्स। भाई एक चीज़ तो कंफर्म है, ये लेवल शॉर्ट करने का नहीं है। अगर बाय नहीं कर सकते हो कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई ज़बरदस्ती नहीं है, बट ये लेवल पे घबरा के पैनिक में आके मैं निकल जाऊं अपने पोजीशन से, वो तो नहीं करना चाहिए ना। अब मैं आपको दिखाती हूँ नेगेटिव डाइवर्जेंस। यहाँ पे क्या हो रहा है, आरएसआई बना रहा है लोअर हाई, राइट, मतलब एक पॉइंट जो है वो सेवेंटी के ऊपर है, ये सारे पॉइंट सेवेंटी के ऊपर है, उसके बाद सेवेंटी के नीचे है, और प्राइस जो है वो बना रहा है हायर हाई। अभी volume वाले कैंडल्स के अंदर जो सबसे बेस्ट एडवांटेज क्या है कि अगर आप देख रहे होंगे तो प्राइस जब ऊपर जा रहा है तो पतली कैंडल्स है, लेकिन यहाँ पे कैंडल कितनी थिक है टॉप में। यहाँ पे माय फ्रेंड्स अगर मुझ में प्रॉफिट बुक करने की ताकत नहीं है, तो मैं एटलीस्ट बाय तो नहीं करूँगी। एक बार टाइम फ्रेम छोड़ दीजिए, दिस इज़ द कॉन्सेप्ट मैं जो आपको बता रही हूँ वो कॉन्सेप्ट पे फोकस कीजिए, टाइम फ्रेम छोड़ दीजिए। It will work in all time frames. जहाँ जो मैं देखती हूँ जैसे कि आवरली, वीकली, मंथली, डेली, और मैं ज़्यादा करके डेली, वीकली, मंथली में जब डिलीवरी का काम हो तो पसंद करती हूँ, और अगर शॉर्ट टर्म है तो डेली, आवरली पसंद करती हूँ। तो जो भी टाइम फ्रेम, अगर मैं इन्वेस्टमेंट भी कर रही हूँ या पोजिशनल trade कर रही हूँ, तो इन चीज़ों का अगर मैं ध्यान रखती हूँ तो बहुत बार ऐसी चीज़ होती है कि मैं ट्रैप होने से बच जाती हूँ, राइट। और अभी इसी को मैं रिप्ले करके आपको दिखा रही हूँ कि अगर मैंने ये कर लिया होता बाय तो क्या होता। बिल्कुल इसका हाई तोड़ेंगे तो हम फिर एंट्री कर लेंगे, ऐसी क्या बात है। लेकिन अगर ले लिया होता तो फंस जाते। और टॉप पे क्या बना है, थिक वाला रेड कैंडल, तो शॉर्ट भी बन सकता है, राइट। वहाँ पे शॉर्ट बनता है जब ऊपर में थिक कैंडल दिखता है, राइट। दिखाते हैं अभी आपको। अब इसमें आप देखना चाहें तो volume भी ऐड कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे volume ज़्यादा दिख रहा है, यहाँ पे दिख रहा है volume लाल के साथ लाल। लेकिन अगर मैं ये volume नहीं लगाऊं, क्योंकि कई बार क्या होता है कि volume के साथ कैंडल मर्ज होने से ठीक से दिखाई नहीं देता, अगर मैं यहीं पे ऐसे ही इसको रखूं तो मेरे लिए यहाँ पे स्पेस कितनी बढ़ जाती है, चार्ट्स और कैंडल्स कितना क्लियर दिखता है। और इसी को अब हम आगे बढ़ाते हैं, थोड़ा स्पीड बढ़ा देती हूँ, लेटर से मैं थ्री एक्स स्पीड कर देती हूँ। और अब देखिए अगर मैंने वो किया होता तो क्या होता। ये भी बिल्कुल सही है, टॉप में रेड कैंडल है। मैं इसे पूरा कंप्लीट होने दूंगी क्योंकि मैंने स्पीड बढ़ा दी है। और अब आप देखिए कि अगर वहाँ ले ली होती, क्या आपको लगता है कि फिर इतनी आसानी से हम निकल गए होते? यहाँ पे हम सोचते कि चलो अभी तो भाव आया है, और ये जाने के बाद फिर हम इंतज़ार करते और मे बी शायद यहाँ पे निकल जाते, और मे बी फिर सोचते अब तो आया है भाव, चलो अभी रहने दो, अब निकलेंगे थोड़ा टाइम के बाद। और जब हम निकल जाते हैं उसके बाद देखा, निकल जाने के बाद जब ये भाव देखते हैं तो फिर हालत ख़राब होती है कि यहाँ तक तो गया था। तो फ्रेंड्स, बात वो नहीं है, बात ये है कि एंट्री करना बहुत आसान है, एंट्री करने का डिसीजन लेना बहुत आसान है, एंट्री नहीं करना वो डिसीजन सबसे टफ है कि मुझे यहाँ पे trade नहीं लेना है, मुझे किसी की बात नहीं सुननी है, मेरे पास अगर इस लेवल पे बाय या सेल ऑर्डर आता है या कॉल आता है तो एटलीस्ट मैं यहाँ पे नहीं लूँ। इन खास चीज़ों से हमारे लॉसेस कम हो सकते हैं, प्रॉफिट्स बढ़ सकते हैं और उसी की कोशिश करते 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 हमारी बैलेंस शीट प्लस में ही रहेगी। और आपको ये लग रहा होगा कि मैंने स्टार्ट, ब्रेकआउट, बाइंग, शॉर्टिंग ये ना करके एंट्री नहीं करनी है, वहाँ से क्यों स्टार्ट किया? अरे भाई, एंट्री लेने की उतावली, एक्साइटमेंट हम सब में होता है, लेकिन क्या वो एंट्री लेनी चाहिए? That is the most important thing. लेने के बाद हम बोलते हैं अरे गलती हो गई, कोई बात नहीं, हो गई तो स्टॉप लॉस हिट कर दो, वो होता नहीं है।
क्या आप भी Jyoti Budhia Ma'am से एंड टू एंड trading पढ़ना चाहते हैं? If yes, then I have something very exciting to share with you. हमने Jyoti Budhia Ma'am के साथ रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है दी Jyoti Budhia लर्निंग पाथ। इस लर्निंग पाथ में आपको ज्योति मैम के सभी कोर्सेज का एक्सेस वन गो में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस लर्निंग पाथ में technical analysis, options trading, open interest based trading और मैम के बाकी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। And you know the best part, अगर आप इंडिविजुअली इन कोर्सेज को बाय करते हैं तो आपकी फीस कुछ 1600 टू 2000 के बीच होंगी। But if you buy this learning path, you'll get it for only 999. Isn't that exciting? तो आज ही इस लर्निंग पाथ को सब्सक्राइब कीजिए और ज्योति मैम से trading सीखिए। Now let's get back to the video.
तो अगर भाई स्टॉप लॉस भी हिट नहीं करना चाहते और गलती भी नहीं करना चाहते तो कम से कम इतना तो देख लो, लेकिन बिना स्टॉप लॉस के trade मत करना। जब मैं कहती हूँ मुझे 38 इयर्स हो गए इस मार्केट में फ्रेंड्स, तो इसका ये मतलब नहीं है कि मेरे पास एक्सपीरियंस की बात कर रही हूँ। मैं इस चीज़ की बात करती हूँ कि 38 इयर्स में प्रॉफिट करने वाले लोग कम देखे हैं और बिना स्टॉप लॉस के trade करने वाले कहाँ गए वो लोग टाइप हो गए, उनका कुछ अता पता नहीं है। कितनों को तो मैं जो जानती थी नहीं सुनते थे स्टॉप लॉस का, वो कहाँ चले गए मुझे पता नहीं है। वो मार्केट में तो नहीं है, ये तो डेफिनेटली है, वो कोई और दूसरा काम में लगे हैं या दुनिया में है या नहीं है वो भी नहीं पता चलता। तो फ्रेंड्स ऐसा कोई काम मत करिए कि कल हमें ये तकलीफ़ उठानी पड़े। तो अब हम आते हैं कि हम इसमें ब्रेकआउट्स और ब्रेकडाउन्स को भी क्या volume के साथ trade कर सकते हैं और टॉप और बॉटम पे करके हम एंजॉय कर सकते हैं, जैसे मैंने अभी एक टाटा मोटर्स में दिखाया था। तो चलिए फ्रेंड्स, हम टाटा मोटर्स के मंथली चार्ट में उसी पॉइंट से स्टार्ट करते हैं जहाँ पे हमने पॉजिटिव डाइवर्जेंस देखा था, राइट। तो ये फर्स्ट पॉइंट, ये सेकेंड पॉइंट, हमने एक ट्रेंड लाइन बनाई। और क्या यहाँ पे हमको थिक बाइंग दिखी थी ओपन लो के साथ में? बिल्कुल ओपन और लो बिल्कुल दस पैसे का फ़र्क है, इतना हम मानते हैं। अप्रॉक्सीमेटली जब मैं मंथली कैंडल में देखती हूँ तो जब मुझे बड़ा मल्टी ईयर ब्रेकआउट का बड़ा मूवमेंट देखना हो और उसमें मुझे समझो 25-30% का टारगेट है या 50% का टारगेट है, तो 2 या 3% का स्टॉप लॉस तो मैं ले ही सकती हूँ। तो इस लो के नीचे 2-3% का स्टॉप लॉस, 5 रुपया या 3 रुपया समझ लो का स्टॉप लॉस लेके ये पर्टिकुलर जो ओपन लो का कैंडल है, और फिर उसके बाद क्या मुझे बताने की ज़रूरत है, ये देखिए ये थिकनेस, ये थिकनेस और ये थिकनेस कम है, यहाँ पे प्राइस बढ़ा है लेकिन कंपैरेटिवली थिक कौन सा है, ये कि ये? डेफिनेटली ये है और ये है, मतलब एक्यूमुलेशन का ये लेवल था। ये कैंडल की साइज बॉटम पे अगर ये थिक दिखती है तो वहाँ से हमें ये समझ में आता है कि किसी ने जमा किया था। कैसा लग रहा होगा ना सुन के कि साढ़े तीन चार साल पहले की बात है जब ये प्राइस 100 के आसपास था टाटा मोटर्स, और आज हज़ार रुपये का भाव है, ten x in three and half four years. और उसके बाद अगर हम देखें तो देखिए हमें थिकनेस नहीं दिख रही है, यहाँ के बाद हमें कहीं कोई थिकनेस नहीं दिख रही है, राइट। मतलब ये लेवल पे अच्छी खासी बाइंग हुई है, volume भी हम देख सकते हैं, ये लेवल्स पे हमको volume दिख रहा है, राइट।
ये लेवल्स पे थिकनेस के हिसाब से देखिए, ये लेवल्स पे volume दिख रहा है, ये लेवल्स पे volume नहीं दिख रहा है, लेकिन प्राइस जाते जा रहा है ऊपर, जाते जा रहा है। जिसने लिया होगा सौ रुपये के आसपास, अभी तक तो एंजॉय कर रहा होगा ना। क्यों? क्योंकि मंथली चार्ट है, हायर टाइम फ्रेम में अगर बड़ा पैसा कमाना हो तो हायर टाइम फ्रेम्स में देखिए, और अगर ऐसे चार्ट्स मिल जाए तो छोड़ना नहीं चाहिए। फंडामेंटली कंपनी भी स्ट्रांग है। फ्रेंड्स, कोइंसिडेंटली आज मुझे एक मेरे फ्रेंड ने ही व्हाट्सएप एक भेजा था, तो उसमें लिखा था कि यूफोरिया में 99% people buy and 1% people buy when there is a panic. And I was surprised. लेकिन जब मैं आपसे बात कर रही हूँ तो मुझे भी ऐसा लग रहा है कि इस लेवल पे शायद ही किसी ने खरीदा होगा। क्यों? कि यहाँ पे जो ये थिक वाली कैंडल है, रेड वाली, मैं volume बंद कर देती हूँ तो दिखेगी। पब्लिक यहाँ पे पैनिक में आके शॉर्ट ही की होगी ना, कि बाई की होगी, नहीं ना। और यहाँ पे बाई करने की हिम्मत भी नहीं की होगी, राइट। अब जाके बाय करने का मन हो रहा होगा, अरे हज़ार के ऊपर चला गया। So these are some psychological points also. तो volume हो, ट्रेंड लाइन हो, प्राइस एक्शन हो, जो भी आप इसे नाम दे दो, अल्टीमेटली कहीं ना कहीं आपको अपने इमोशंस और साइकोलॉजी पे कंट्रोल रखना ही पड़ेगा, तभी हम मार्केट में टिक सकते हैं। फ्रेंड्स, चलिए आपको एक अच्छी सी चीज़ दिखाते हैं। प्राइस मेकिंग हायर हाइज और RSI not making higher highs. अब यहीं पे आपको सारी चीज़ें देखने मिल जाएगी। टॉप में क्या बना है, थिक ग्रीन कैंडल, और ये सेम डे सेवन परसेंट अप था। मुझे अभी भी याद है कि वो दिन जब 230 क्रॉस हो गए, पाँच परसेंट छः परसेंट भाग चुका था रिलायंस, और चारों तरफ से मुझे मैसेजेस आ रहे थे रिलायंस में ब्रेकआउट आ गया है, volume के साथ ब्रेकआउट आ गया है और इसको बाय करना चाहिए, आज ये पाँच छः परसेंट बढ़ गया है और ये दस पंद्रह बीस परसेंट दो दिन में ही बढ़ जाएगा, ऐसी हम लोग के पास न्यूज़ है, चार्ट में ब्रेकआउट आ गया, ये वो ये वो। तब तो ये चीज़ नहीं थी मेरे पास, बट volume के साथ भी मैं देख सकती हूँ। तो volume में दिख रहा है कि बिल्कुल ये volume बनाया जा रहा है, राइट। तो उस हिसाब से जब मैंने देखा तो मैंने कहा नहीं भाई, इतना volume देने के बाद वो भी टॉप पे, और ये बाइंग करने के बाद अगर मैं देखूं तो ऑलमोस्ट यहाँ पे मार्केट जो है साइडवेज मूड में आ गया।
इतना थिक कैंडल देख के, या आपने अगर मान लो सपोज बाय किया या मैंने बाय किया वहाँ पे, और वो भी शायद फ्यूचर्स बाय कर लिया हो, फिर एक महीने तक वो साइडवेज रहे, हिम्मत है नहीं है ना? तो वो जो चीज़ होती है, हम जब फ्यूचर्स या ऑप्शंस या बाइंग करते तो हर एक के दिल में एक इच्छा रहती है कि फटाफट मूवमेंट आ जाए। तो एटलीस्ट जब मैं ये प्लेसेस का ध्यान रखूँगी कि टॉप में बाय ना करूँ, बॉटम में सेल ना करूँ, अगर वहाँ पे volume दिख गया तो बिल्कुल नहीं करूँ। क्यों? क्योंकि वहाँ पे ट्रैप के चांसेस पूरे पूरे हैं। तो this is a most important thing याद रखने के लिए। चलिए अभी यहाँ से हम ड्रॉ करते हैं। बॉटम थिक, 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 पूरा हमने ट्रेंड लाइंस बना रखा है। ब्रेकआउट पे trade लेना ज़रूरी है। हम सपोर्ट पे अगर थिक कैंडल volume के साथ मिले तो क्या हम trade नहीं ले सकते? हमारा यहाँ पे स्टॉप लॉस भी छोटा होता है और चांसेस भी अच्छे हो जाते हैं। चलो ये कैंडल पे हमारी बाय हाथ नहीं आई, कोई बात नहीं। मेरा ये एक पॉइंट था, देखिए ये एक पॉइंट और ये सेकंड पॉइंट, ये दोनों को मैंने जोड़ के ट्रेंड लाइन बनाई। तो थर्ड पॉइंट जो बना वो अपने आप ये बन गया, ये वाला, ये वाला थर्ड पॉइंट अपने आप बन गया। यहाँ पे open low with open low में आपको पता है मैं जनरली हाफ परसेंट से पौना टका तक पकड़ती हूँ वॉलेटाइल मार्केट्स में, आधा टका नॉर्मल मार्केट्स में। ओपन लो थिक कैंडल तो बाद में पता चलता है, लेकिन ओपन लो के साथ में वो भी सपोर्ट के पास, और बाद में ये थिक बन गई तो हमें तो सिर्फ होल्ड ही करना है, ऊपर ही जा रहा है धीरे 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 धीरे। ये देखिए यहाँ पे, और फिर बुक करें प्रॉफिट्स। लेकिन ये तो देखिए बाय हुआ का है, 703 पे बाय होकर अगर 800 तक, 900 तक, 1000 तक भी रुक गए तो भी कितना परसेंट हो जाता है। अच्छा रेशियो है। यहाँ पे हमें एनगल्फिंग बेरिश मिला, चलो थिक कैंडल नहीं मिला, हमने नहीं निकाला, जो कि मुश्किल है कि यहाँ तक कोई खड़ा रहे, लेकिन उसके बाद वही सपोर्ट पे जब वापस थिक कैंडल बन गया तो ये पहला, ये, ये मतलब ये हमारा पहला था, यहाँ पे नहीं बना, यहाँ पे जो बना इतने सपोर्ट टूटे नहीं, और यहाँ पे जब थिक कैंडल बना तो देखिए मूवमेंट 1 2 3 4 क्या मूवमेंट्स बने हैं।
राइट। और फिर यहाँ पे टॉप पे आके एनगल्फिंग बेरिश भी बन गया है और डाइवर्जेंस तो नहीं है, लेकिन क्या मैं कह सकती हूँ ये टॉप पे थिक कैंडल बना है। क्यों? क्योंकि RSI is not making higher highs and price is making higher highs, right. और ट्रेंड लाइन रेजिस्टेंस, क्या हम इन दोनों को मिक्स कर सकते हैं? वापस प्राइस नीचे आया, वापस से थिक कैंडल बन रहा है with open low. Same day भी तो तैयारी कर सकते हैं बाय करने की। ऊपर देखिए ओपन इज 1025.80 और लो 1025, यहाँ पे देखेंगे तो पता चलेगा। और टाइम फ्रेम क्या है दिख रहा है सबको, डेली। तो इस तरह से हम इसको बेस करके इंट्रा भी कर सकते हैं अगर यहाँ पे हमें ओपन लो मिलता है। और अगर ये थिक कैंडल बन जाती है तो we can wait for another 1 और 2 और 3 डेज। अगर हम वेट करते हैं तो 1090 का याद कहाँ तक पहुँचा और 1125, 20-25 रुपया ही खाली मिला, अभी तक चल रहा है। लेट अस सी क्या होता है। So this is the thing कि हम टॉप और बॉटम भी पकड़ सकते हैं बाय सेल के लिए, और टॉप में बाय ना करें और बॉटम में सेल ना करें वो भी देख सकते हैं। चलिए एक छोटा सा आपका फेवरेट थोड़ा टचअप कर देते हैं। Bank Nifty let us से 47,000 पुट टेंथ अप्रैल जो मेरे सामने है, इसको मैं छोटे टाइम फ्रेम में ले जाऊंगी और यहाँ पर जब मैं देखूंगी तो क्या देख रही हूँ, आर एस आई 30 के ऊपर आया, थिक कैंडल है, थिक तो बाद में बनती है लेकिन बाइंग बनी, can go for a buy. Again see the movement, और ये एक ही कैंडल। ऑप्शंस में थोड़ा डिफिकल्ट ज़रूर है because it is Bank Nifty, but volume कौन से कैंडल पे हो रहा है ये हमको पता चलता है विथ थिक कैंडल्स। अब यहाँ पे मैं volume लगाऊं तो देखिए कैंडल्स जो है वो volume में चली घुस जाती है।
क्या आप भी Jyoti Budhia Ma'am से एंड टू एंड trading पढ़ना चाहते हैं? If yes, then I have something very exciting to share with you. हमने Jyoti Budhia Ma'am के साथ रिसेंटली इंट्रोड्यूस किया है दी Jyoti Budhia लर्निंग पाथ। इस लर्निंग पाथ में आपको ज्योति मैम के सभी कोर्सेज का एक्सेस वन गो में मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं, इस लर्निंग पाथ में technical analysis, options trading, open interest based trading और मैम के बाकी सभी कोर्सेज अवेलेबल हैं। And you know the best part, अगर आप इंडिविजुअली इन कोर्सेज को बाय करते हैं तो आपकी फीस कुछ 1600 टू 2000 के बीच होंगी।
But if you buy this learning path, you'll get it for only 999. Isn't that exciting? तो आज ही इस लर्निंग पाथ को सब्सक्राइब कीजिए और ज्योति मैम से trading सीखिए। Now let's get back to the video.
उतनी क्लैरिटी मिलती नहीं है जितनी इसके साथ मिलती है। तो फ्रेंड्स, आप जो भी मुझसे पूछेंगे, जो video बनाने के लिए कहेंगे, Stock market की जो नॉलेज मांगेंगे, मैं देने की पूरी पूरी कोशिश करूँगी, अपने स्टाइल में दूँगी, जिस तरह से मैं आपको समझा सकती हूँ वो दूँगी। आपको कमेंट करना है कि आपको कौन से टॉपिक पे नॉलेज चाहिए और जिसमें आप लाइक करेंगे, मैक्सिमम लाइक्स आएंगे, तो उसका मैं एडवांस वर्जन भी बनाऊंगी और जैसे जैसे लाइक्स आते जाएंगे उससे एडवांस उससे एडवांस बनाते जाऊंगी और जितनी नॉलेज आपको चाहिए मैं देते जाऊंगी, हर एक टॉपिक पे दूंगी। लेकिन ये ज़रूरी नहीं है कि आप सब में मास्टरी करें और होगी भी नहीं, लेकिन सीखते रहिए। क्या पता कौन सी चीज़ आपको और शार्प कर दे। मुझसे कहा गया था कि बी अहेड ऑफ टाइम और time will throw you away. समय से आगे चलना सीखो, नहीं तो समय पीछे छोड़ देगा। ये टेक्निक trading व्यू में शायद आजकल में ही आई है और मैंने आते ही इसका video आपके लिए बनाया है। तो स्टडी तो किया ही होगा ना मैंने, तभी तो आपके लिए video बनाया है। तो इस तरह से मैं अपनी स्टडी भी चालू रखती हूँ और video भी आपके लिए बनाते रहूँगी। आप सिर्फ रिक्वेस्ट कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, उसी पे बनाऊँगी। ओके फ्रेंड्स, चलिए मिलते हैं अगले video में। Thank you.